चलिए नया चैप्टर शुरू करते हैं, TCS, tax collection at source. अभी कंप्लीट करके आए हम, लास्ट हमने कंप्लीट किया टीडीएस, और अब TCS, tax collection at source. तो इस चैप्टर में जैसे टीडीएस चैप्टर में हमने समझा था कि पेयर और पेई होते हैं, पेयर को बोलते हैं टीडीएस डिडक्टर, पेई को बोलते हैं टीसीएस, टीडीएस डिडक्टी, डिडक्टर डिडक्टी, उधर ये पैटर्न था। इस चैप्टर में भी दो पार्टीज होती हैं। चैप्टर में दो पार्टीज होती हैं, कौन सी? या तो सेलर बायर, या तो होता है सेलर या बायर, या फिर होता है लेसर लेसी। दो पार्टीज होती हैं। अगर सेलर और बायर है तो सेलर टीसीएस कलेक्ट करेगा बायर से, और अगर लीजिंग ट्रांजैक्शन है तो लेसर लेसी से टीसीएस कलेक्ट करेगा। तो अब हम समझते हैं टीडीएस और टीसीएस में कुछ कंपैरिजन करते हैं। कई लोगों को ये, अ, टीडीएस और टीसीएस का डिफरेंस लास्ट मोमेंट तक क्लियर नहीं होता है। तो पहले हम समझते हैं कि टीडीएस और टीसीएस में डिफरेंस क्या है। पहले हम डिस्कस करते हैं टीडीएस का आपके पैटर्न क्या था। पहले टीडीएस का पैटर्न क्या था आपका। इस चैप्टर में हमने समझा था कि जो पेयर है, पेई को पेयर, चलिए तो टीडीएस और टीसीएस से कंपेयर करते हैं। टीडीएस में हमने बात की पेयर होता है वो पेई को, पेयर पेई को कुछ अमाउंट पे करता है, एनी सम। सपोज वो एनी सम वाला अमाउंट है 1 लाख, उस पे पेयर टीडीएस डिडक्ट करे। पेयर इस पे सपोज टीडीएस की रेट है 10% सपोज, तो पेयर टीडीएस करे 1 लाख पे करते वक्त 10% मतलब 10,000 टीडीएस के नाम से डिडक्ट कर ले, और डिडक्ट करने के बाद पेयर की ड्यूटी है कि वो ये गवर्नमेंट को डिपॉजिट करवाए।
ठीक है, और पेई को हाथ में नेट अमाउंट दिया जाए 90,000। टीडीएस चैप्टर बेसिक, बेसिक थीम ये है टीडीएस चैप्टर की। लेकिन टीसीएस चैप्टर में क्या होगा? टीडीएस, अ, टीसीएस चैप्टर में क्या होगा? मैंने बोला या दो पार्टीज होती हैं, एक होता है सेलर, दूसरी पार्टी सामने buyer. Seller sale of goods कर रहा है बायर को, सेल ऑफ सारे गुड्स नहीं, स्पेसिफाइड गुड्स, कुछ स्पेसिफाइड गुड्स की सेल कर रहा है तो टीसीएस कलेक्ट करे। दूसरा आपने बात की लेसर, लेसर लेसी को, लेसर लेसी को लीज रेंट, लेसर लेसी से लीज रेंट वसूल कर रहा है, तो बताइए पेमेंट करने की जिम्मेदारी किसकी है? इन दोनों ही केस में पेमेंट कौन करेगा? बायर सेलर को करेगा, लेसी लेसर को करेगा। तो कुल मिलाकर पेमेंट ये वाली पार्टी इसको पेमेंट करेगी, पेमेंट करने के लिए लायबल है। तो सपोज अगर गुड्स की वैल्यू, फॉर एग्जांपल मैं गुड्स के लिए बात करता हूं, अगर सेल ऑफ गुड्स किया गया है सपोज 1 लाख का, 1 लाख का गुड्स सेल किया गया है, सेलर ने बायर को किया। अभी मैं सिर्फ सेलर बायर की बात करता हूं कि TCS tax collection and tax collection and source, ये इसका सिस्टम काम कैसे करता है। सेलर ने बायर को सेल ऑफ स्पेसिफाइड गुड्स किया, सपोज उस गुड्स की वैल्यू है 1 लाख। सेलर बायर को बोलेगा कि मैं आपसे टीसीएस भी कलेक्ट करूंगा। तो अब सेल बायर जो है वो टीसीएस कितना पे करे, सपोज टीसीएस की रेट है 1%, तो टोटल बायर सेलर को कितना पेमेंट करे, 1 लाख प्लस 1 लाख का 1% कितना हुआ, 1 लाख का 1% कितना हुआ, 1000 रुपए। तो इसका मतलब बायर सेलर को पेमेंट सिर्फ 1 लाख का नहीं करे, 1,01,000 का करे।
ठीक है, अब आप ऐसे बोलोगे इधर टीडीएस में तो ये, ये आदमी नब्बे हजार हाथ में मिल रहे हैं, इधर ये एक लाख एक हजार कैसे हुआ? टीसीएस चैप्टर में हम पढ़ेंगे ये जो पार्टी है ये टीसीएस कलेक्टर है, वसूल करेगी टीसीएस, और ये टीसीएस कलेक्टी, टीसीएस कलेक्टी। तो टीसीएस कलेक्टर, टीसीएस कलेक्टी से टीसीएस भी वसूले, तो ये हजार रुपए कलेक्ट किए कलेक्टर ने कलेक्टी से, और कलेक्ट करने के बाद ये टीसीएस कलेक्टर गवर्नमेंट को डिपॉजिट करवाए, हजार रुपए गवर्नमेंट को डिपॉजिट करवाए जाए। ठीक है, तो ये इस तरीके से है। अच्छा, अब मैं जो बोल रहा हूँ ध्यान से सुनना। तो क्या टीसीएस का सिस्टम इनडायरेक्ट टैक्स जैसा है क्या? इनडायरेक्ट टैक्स पे जैसे बोलते हैं इन, कोई टैक्स है वसूल करो, जैसे जीएसटी, तो टीसीएस का सिस्टम तो इनडायरेक्ट टैक्स जैसे हो गया, वसूल करके गवर्नमेंट को जमा कराना है, ऐसा हो गया। तो कहा जाता है टीसीएस वैसे तो डायरेक्ट टैक्स है, वैसे तो डायरेक्ट टैक्स है, बट इसकी वर्किंग, इसका वर्किंग पैटर्न इनडायरेक्ट टैक्स जैसा है। है ये डायरेक्ट टैक्स, बट इसका वर्किंग पैटर्न इनडायरेक्ट टैक्स जैसा है, दूसरे से वसूल करके जमा कराना है, तो इनडायरेक्ट टैक्स जैसा पैटर्न है। बात समझ में आई? तो ये इस चैप्टर की बेसिक थीम है, बेसिक फंक्शनिंग इस तरीके से होगी। तो मैंने बोला दो पार्टीज होती हैं, या तो सेल ऑफ स्पेसिफाइड गुड्स होता है तो वहाँ दो पार्टी जो पार्टीज हो जाती है, सेलर बायर, या लीजिंग ट्रांजैक्शन होते हैं दो पार्टीज के बीच, उसमें एक पार्टी लेसर होती है, दूसरी पार्टी लेसी। तो लेसर लेसी का टीसीएस कलेक्ट करे उस लीज रेंट पर। तो ये दो पार्टीज कहलाती है कलेक्टर ऑफ टीसीएस, ये दो पार्टीज कहलाती है कलेक्टी ऑफ टीसीएस। अब जैसे हमने टीडीएस चैप्टर में पढ़े थे टीडीएस डिडक्टर के ऑब्लिगेशंस, वहाँ इसी इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे टीसीएस कलेक्टर के कुछ ऑब्लिगेशंस। पहला ऑब्लिगेशन, पहला ऑब्लिगेशन टीसीएस कलेक्टर का पहला ऑब्लिगेशन वो टीसीएस नंबर ले, वही है। अरे टीडीएस काटने, टीडीएस डिडक्ट करने और टीसीएस कलेक्ट करने, लैंग्वेज अलग है। टीडीएस डिडक्टेड, टीसीएस कलेक्टेड, ठीक है। तो डिडक्ट करना है वो उसको पेमेंट करते वक्त, दोनों केसेस में पैसा रोक, रोकते हैं, एक केस में टीडीएस में पैसा रोकते हैं, टीसीएस में वसूल करते हैं, बट दोनों ही केस में पैसा आता है जो गवर्नमेंट को जमा कराना होता है। तो गवर्नमेंट ने बोला टीडीएस डिडक्शन के लिए और टीसीएस कलेक्शन के लिए कॉमन सिंगल नंबर ही होता है, जिसीलिए तो नाम रखा था TD can, tax deduction and collection account number. Common number ही होता है टीडीएस और टीसीएस के लिए। तो यहाँ भले ही इसे आप टीसीएस नंबर बोल दो, लेकिन फुल फॉर्म तो वही रहेगा आपका TD can, tax deduction and collection account number. ये बात मैंने यहाँ दे रखी है कि there will be a common number of TDS and TCS for single SSC known as TD can, tax deduction and collection account number. तो जो कलेक्टर ऑफ टीसीएस है वो अपने असेसिंग ऑफिसर के पास जाए कि मेरे को टीडी का नंबर अलॉट किया जाए, और इसके लिए उसको अपने असेसिंग ऑफिसर को एप्लीकेशन फाइल करनी होगी। वही फॉर्म नंबर वही है, क्या 49B। मैंने जब बताया था 10 नंबर ऑब्टेन करने के लिए एप्लीकेशन सबमिट करनी है 49B, तब मैंने बोला था पैन नंबर ऑब्टेन करने के लिए एप्लीकेशन फॉर्म क्या होता है 49A। पैन नंबर ऑब्टेन करना है, एप्लीकेशन फॉर्म क्या रहता है 49A, और टीडी कैन नंबर ऑब्टेन करने के लिए एप्लीकेशन फॉर्म होता है 49B। आपने पहली बार किसी से टीसीएस कलेक्ट किया, आपको गवर्नमेंट को डिपॉजिट कराना है, लेकिन अभी तक आपका टीडी कैन नंबर आया नहीं है, आपको अप्लाई करना है। तो अप्लाई कब तक करेंगे? जब आपने किसी का टीसीएस कलेक्ट किया उस मंथ एंड से एक महीने के अंदर। टाइम लिमिट वही है, क्योंकि टीडी कैन नंबर ऑब्टेन करने की टाइम लिमिट जो टीडीएस चैप्टर में थी वो यही है। आपने ऑब्टेन कर लिया टीडी कैन नंबर, आपने ऑब्टेन कर लिया, बाद में हर जगह मेंशन करना पड़ेगा। जब आप उस कलेक्टेड टीसीएस को डिपॉजिट चालान के थ्रू कराओगे तो चालान पे भी लिखना पड़ेगा। फिर यहाँ पर टीसीएस का भी स्टेटमेंट फाइल करना होगा टीसीएस कलेक्टर को, और वो टीसीएस सर्टिफिकेट इश्यू करेगा। टीसीएस कलेक्टर टीसीएस कलेक्टी को टीसीएस सर्टिफिकेट इश्यू करेगा।
तो और भी कोई डॉक्यूमेंट सीबीडीटी प्रेस्क्राइब कर सकती है। इन सब के अंदर, इन सब के अंदर ये टीडी के नंबर, टीसीएस नंबर कोट करना जरूरी है, लिखना जरूरी है। ऑब्टेन इसलिए किया गया था कि इन इन डॉक्यूमेंट्स में लिखा जाए। टीसीएस काटा हुआ है, जमा कराना है, चालान में लिखना पड़ेगा टीडी का नंबर। टीसीएस स्टेटमेंट फाइल कर रहा है टीसीएस कलेक्टर, टीसीएस स्टेटमेंट के अंदर लिखना पड़ेगा। और टीडीएस, टीसीएस, टीसीएस कलेक्टर जब टीसीएस सर्टिफिकेट इश्यू करेगा कलेक्टी को, तो उस सर्टिफिकेट के अंदर भी वो अपना टीडी का नंबर मेंशन करेगा। तो पहली duty TCS collector TD can number obtain करे। सेकंड, टीसीएस कलेक्टर जो टीसीएस कलेक्शन के लिए जिम्मेदार है, टीसीएस कलेक्ट करे प्रेस्क्राइब्ड रेट से, और वो प्रेस्क्राइब्ड रेट के लिए यहां पर भी हम पढ़ेंगे रेट चार्ट, जैसे टीडीएस चैप्टर में पढ़ा था। फिर टाइम ऑफ कलेक्शन के लिए हम अलग से पढ़ेंगे note. TDS collect, TCS, TCS collect कर लिया, टीसीएस कलेक्टर ने टीसीएस कलेक्ट कर लिया, अब डिपॉजिट कराना है। चालान का फॉर्म वही है आईटीएनएस 281। कब तक डिपॉजिट कराना है? टीसीएस कलेक्ट किया है, जमा करवाना है। अगर टीसीएस कलेक्टर कोई गवर्नमेंट ऑफिस है तो डिपॉजिट कराना है। अगर सिर्फ बुक एंट्री के थ्रू हो रहा है, मतलब चालान के थ्रू जमा नहीं हो रहा है, एक गवर्नमेंट डिपार्टमेंट दूसरे गवर्नमेंट से डिपार्टमेंट से टीसीएस कलेक्ट कर रहा है, तो कोई जरूरी नहीं है कलेक्ट करे भी, ठीक है। कलेक्ट कर लिया है, जमा कराना जरूरी नहीं है, सिर्फ बुक्स में एंट्री कर दो, जमा कराने की सिर्फ बुक एंट्री होगी, चालान के थ्रू जमा नहीं होगा। तो सिर्फ बुक में एंट्री तो करनी है। जिस दिन टीसीएस कलेक्ट किया है उसी दिन डिपॉजिट की भी एंट्री कर लो, कलेक्शन की भी एंट्री सेम डे, डिपॉजिट की भी एंट्री सेम डे। रीजन सिर्फ एंट्री तो करनी है। लेकिन अगर गवर्नमेंट ऑफिस है और बुक एंट्री के थ्रू नहीं कर रहे हैं, वो तो चालान के थ्रू अगर कर रहे हैं, तो जिस महीने टीसीएस कलेक्ट हुआ है उस मंथ एंड से अगले महीने की 7 तारीख, ठीक है। तो ये बातें तो गवर्नमेंट कलेक्टर के लिए हो गई जहां पर टीसीएस कलेक्टर गवर्नमेंट ऑफिस है। अब बाकी के लिए, बाकी लोगों के लिए लास्ट पॉइंट काम आएगा। अब यहां पर 7 दिन क्यों नहीं लिखा, गवर्नमेंट ने लिख दिया 1 वीक।
One week from the last day of the month in which TCS is collected. जब टीसीएस कलेक्ट हुआ उस मंथ एंड से एक हफ्ते के अंदर। अरे एक हफ्ते के बजाय सात दिन लिख देते तो गलत हो जाता क्या? एक ही दो बात हुई, गवर्नमेंट है। अच्छा अब एक बात बताना, ठीक है वन वीक सात दिन हम समझ गए कि वो लिखने में गवर्नमेंट से कोई मिस्टेक रही होगी, बाकी मीनिंग तो यही है जब टीसीएस कलेक्ट किया उस मंथ एंड से सात दिन के अंदर कराना है। लेकिन हमने तो टीडीएस में एक्सेप्शन देखा था, मार्च का, मार्च का महीना एक्सेप्शन था उधर कि मार्च महीने का टीडीएस कब तक, तीस अप्रैल तक जमा कराना था। यहां टीसीएस चैप्टर में मार्च महीना कोई एक्सेप्शन नहीं है, इवन मार्च महीने का भी टीसीएस सात अप्रैल तक जमा कराना रहेगा। ठीक है, फिर डिपॉजिट करा दिया तो ड्यूटीज लिख दीजिए आप, जैसे आपने वहां लिखी थी कि टीसीएस कलेक्टर के ऑब्लिगेशंस क्या थे, टीडीएस, टीडीएस डिडक्टर के ऑब्लिगेशन लिखे थे, वैसे ही यहां पर लिख दीजिए ऑब्लिगेशंस ऑफ टीसीएस कलेक्टर। क्या ऑब्लिगेशंस है? पहला वही obtain TDCAN, obtain TDCAN. Second collect TCS at prescribed rate, collect TCS at prescribed rate. फिर third deposit TCS to central government. फिर चौथी ड्यूटी टीसीएस का स्टेटमेंट फाइल करे, फाइलिंग ऑफ टीसीएस स्टेटमेंट। और fifth issue of TCS certificate, issue of TCS certificate to collectee.
कलेक्टी को टीसीएस सर्टिफिकेट इशू करे। तो जैसे टीडीएस चैप्टर में टीडीएस डिडक्टर को सारे इतनी सारी जिम्मेदारियों से बांध दिया था, वैसे ही इस चैप्टर में टीसीएस कलेक्टर को खूब सारी जिम्मेदारियों से बांध दिया जाएगा। यहाँ पे भी सर्टिफिकेट डिक्लेरेशन के बातें हैं। अब आ जाइए पेज नंबर 217 पर। पेज नंबर 217 ये टीसीएस का रेट चार्ट है, टीसीएस का रेट चार्ट। और इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन है 206C। 206C के अंदर काफी सारे ए, अंदर इसके सब सेक्शन चलेंगे, सब सेक्शन चलेंगे इसके अंदर। चलिए, तो मैंने बोला टीसीएस अप्लीकेबल किस पर है? टीसीएस अप्लीकेबल है सेल ऑफ स्पेसिफाइड गुड्स पर, और अब से कुछ स्पेसिफाइड ट्रांजैक्शंस पे भी टीसीएस अप्लीकेबल कर दिया गया है, और कुछ लीजिंग ट्रांजैक्शन, लाइसेंसिंग ट्रांजैक्शन पे भी टीसीएस अप्लीकेबल है। तो सबसे पहले बात करते हैं हम सेल ऑफ स्पेसिफाइड गुड्स। कौन से गुड्स स्पेसिफाइड गुड्स हैं जिनकी सेल पर टीसीएस का प्रोविजन अप्लीकेबल किया गया है? अगर कोई सेलर बायर को तेंदू लीव्स सेल करता है, तेंदू लीव्स बीड़ी मैन्युफैक्चरिंग में काम आती है, बीड़ी बनाने में काम आती है बीड़ी। फिर forest, any forest produce including timber, timber की सेल पर भी, और कोई भी फॉरेस्ट प्रोड्यूस है उसकी सेल पर टीसीएस के प्रोविजंस अप्लीकेबल हैं। फिर स्क्रैप सेल करते हैं, स्क्रैप सेल करते हैं, जैसे कोई स्टील मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, वहां पर स्टील के बर्तन बनते हैं, बर्तन यूटेंसिल्स बना, बनाते वक्त कुछ स्क्रैप जनरेट होता है, स्क्रैप सेल करेंगे तो टीसीएस अप्लीकेबल हो जाएगा। Alcoholic liquor for human consumption, शराब की सेल पर फॉर ह्यूमन कंजम्पशन, ठीक है, तो उस पे भी टीसीएस अप्लीकेबल है।
कुछ मिनरल्स, कौन से मिनरल? कोल, लिग्नाइट और आयरन ओर, सर्टेन मिनरल्स, इनकी सेल पे भी टीसीएस के प्रोविजंस अप्लीकेबल हैं। यहां तक तो आपके ये यहां, और एक मोटर व्हीकल और है, मोटर व्हीकल एक और है, मोटर व्हीकल के लिए अलग से सबसेक्शन बनाया 206C का 1F। ये, ये यहां तक मोटर व्हीकल को छोड़कर यहां तक तो आपके सेक्शन काम आता है 206C का सबसेक्शन 1, ठीक है। तो यहां से मोटर व्हीकल को छोड़कर यहां से यहां तक ये आपके 206C का सबसेक्शन 1 है, और मोटर व्हीकल वाला सब सेक्शन 1F है, ठीक है। और मैंने बोला कुछ स्पेसिफाइड ट्रांजैक्शन पे भी टीसीएस आ गया है। कोई पर्सन अपने ही किसी रिलेटिव वगैरह को इंडिया से बाहर पैसा भेजता है, फॉरेन रेमिटेंस, तो उस पे भी टीसीएस के प्रोविजन लगाए गए हैं। तो रेमिटेंस थ्रू एलआरएस और ओवरसीज टूर प्रोग्राम पैकेज, इस पे भी नया सेक्शन एक लगाया गया, हालांकि अब पुराना हो गया, आए हुए 3-4 साल हो गए। अब 206 मेन सेक्शन यही चल रहा है, इसके अंदर सब सेक्शन 1G। और हमने जब टीडीएस चैप्टर किया था 194 क्यू पढ़ा था, purchase of goods, purchase of goods seller के लिए, वो बायर के लिए था, परचेस के लिए सेक्शन 194 क्यू। उस वक्त हमने सेलर के लिए एक सेक्शन डिस्कस किया था 206C 1H, तो सेल ऑफ अदर गुड्स। तो इतने सारे ट्रांजैक्शंस पर टीसीएस के प्रोविजंस लगाए गए हैं। मैंने बोला था आपको कि ये टीडीएस टीसीएस बहुत लंबा चौड़ा अखाड़ा है, और कुछ लीजिंग ट्रांजैक्शंस पे भी लगाया गया है, लीजिंग और लाइसेंसिंग। फिर इसमें क्या दे रखा है, कैसे leasing transaction, grant of lease और लाइसेंस पर, लीज पर आप कुछ देते हो, लाइसेंस पर आप कुछ देते हो, क्या देते हो आगे पढ़ेंगे, अभी बात पूरी कंप्लीट नहीं हुई है, बात अभी आधी है। आपने लीज पर दिया, लाइसेंस पर दिया है, क्या वो अभी नहीं बताया है। फिर कह रहे हैं या एंटरिंग इनटू ए कॉन्ट्रैक्ट और otherwise transferring any right और इंटरेस्ट इन। अब बोल रहे हैं ये लाइसेंस वगैरह किसका दिया, लीज क्या, लीज पर क्या दिया, या राइट और इंटरेस्ट क्या ट्रांसफर किया।
किसमें? In any part parking lot, toll plaza. Toll plaza पर आप देखते हैं, टोल प्लाजा क्या चुंगी नाका जिस पे टोल कलेक्शन होता है, नाम सुना टोल प्लाजा? अरे नेशनल हाईवे वगैरह को आप यूज करते हो, रोड को यूज करते हो, तो आपसे टोल कलेक्शन होता है ना, ठीक है। तो वो सब क्या है, गवर्नमेंट राइट देती है कि ये राइट आपको दिया जाता है और आप टोल कलेक्ट करके थोड़ा पोर्शन अपने पास रखो, बाकी गवर्नमेंट को दो। तो अगर टोल प्लाजा लीज पर दिया जा रहा है या उसमें कोई राइट दिया जा रहा है <coughs> या पार्किंग लॉट, जोधपुर में आपने देखा कि जब जोधपुर में मैकडोनल्ड्स ओपन हो रहा था तो पार्किंग की प्रॉब्लम आई, पार्किंग की प्रॉब्लम आई तो उसके जस्ट पीछे का एरिया खाली पड़ा था, वो गवर्नमेंट की जमीन थी। तो गवर्नमेंट ने मैकडोनल्ड्स को बोला कि वो पीछे का एरिया पार्किंग लॉट है, वो आप हमसे लीज पे ले लो, ठीक है। तो मैकडोनल्ड्स वालों ने वो पार्किंग लॉट लीज पर ले लिया। तो इस लीजिंग ट्रांजैक्शन पर भी टीसीएस एप्लीकेबल है, ठीक है। तो पार्किंग लॉट, टोल प्लाजा, कोई माइन ली आपने और क्वेरी जिससे कुछ आप निकालेंगे कोयला वगैरह, उसका लीज रेंट पे करेंगे, लीजिंग ट्रांजैक्शन है ये, ठीक है। लेकिन मिनरल राइट ऑयल को छोड़कर, ऑयल को छोड़कर ये आपने सब लिया है, पार्किंग लॉट, टोल प्लाजा वगैरह सब आपने क्यों लिया है? लेने का मकसद ये हो, लेसर ने लेसी को दिया, लेसी ने लिया लीज पर, लेसर से क्यों लिया वो इंपॉर्टेंट है। लेसी ने ये जो सब कुछ लिया है लीज पर, वो उसको अपने बिजनेस में यूज करेगा। क्यों लिया लेसी ने? अपने बिजनेस पर्पस के लिए लिया है। अगर ये सारी बातें सेटिस्फाई होती हैं तो इस लीजिंग ट्रांजैक्शन पर, इस लीजिंग ट्रांजैक्शन पर टीसीएस के प्रोविजंस एप्लीकेबल होंगे और लेसर लेसी से लीज रेंट तो वसूल करेगा, लीज रेंट पर टीसीएस भी जोड़ के वसूल करेगा। वसूल करने के बाद लेसर ये गवर्नमेंट को डिपॉजिट कराएगा।
ठीक है, तो कुछ इस तरीके से प्रोविजंस हैं। टीसीएस की <clears throat> रेट चार्ट में आ जाइए। रेट चार्ट, अभी हमने सेल ऑफ स्पेसिफाइड गुड्स पढ़ा, क्या क्या रेट से टीसीएस कलेक्शन होगा। तेंदु लीव्स पर 5% है टीसीएस की रेट। फिर any forest produce including timber 2.5% है। स्क्रैप पर 1% है। Alcoholic liquor for human consumption पर 1% है। सर्टेन मिनरल्स इसकी सेल की 1% है। मोटर व्हीकल पे भी 1% है। तो इन सब पे 1%। <coughs> अब रेमिटेंस थ्रू एलआरएस या ओवरसीज टूर प्रोग्राम पैकेज, इस पर कुछ केस में 5% है और कुछ केस में 0.5% है। और सेल ऑफ अदर गुड्स, ये तो आपको पता ही है, ये कौन से सेक्शन का है? 206C 1H। क्या टीसी, टीसीएस की रेट क्या रहेगी? 0.1%, बता दिया था पहले ही। ठीक है, तो ये आपके यहाँ तक तो हो गए आपके सेल ऑफ स्पेसिफाइड गुड्स। फिर ये दो हो गए आपके स्पेसिफाइड ट्रांजैक्शंस। फिर लीजिंग ट्रांजैक्शन पर टीसीएस की रेट क्या रहेगी? 2%। लीजिंग ट्रांजैक्शन जो टोल प्लाजा, पार्किंग लॉट वगैरह के लीजिंग ट्रांजैक्शन थे, उस पर 2% है टीसीएस की रेट। ठीक है, चलिए आज इस चैप्टर में इतना ही करते हैं, बाकी कल।